हरे कृष्णा। भगवद गीता की इस वीडियो में हम शुरू करेंगे 10वें अध्याय का 30वां श्लोक 10.30। भगवान कह रहे हैं, दैत्यों में मैं भक्तराज प्रहलाद हूँ। प्रहलाद जी के बारे में, महाराज प्रहलाद की कथा हम पढ़ते हैं श्रीमद् भागवतम में। वैसे तो वो दैत्य थे, लेकिन तब भी परम भक्त थे। इसलिए भगवान ने स्वयं को ये माना कि हाँ, दैत्यों में भी अगर कोई भक्त है, अगर मैं दैत्यों के रूप में अपना विस्तार कर रहा हूँ, अगर दैत्यों में कोई मेरा प्रतिनिधित्व कर रहा है, तो वो हैं भक्तराज प्रहलाद। फिर आगे भगवान कह रहे हैं, दमन करने वालों में मैं काल हूँ। भगवान ने यमराज को भी बोला था कि वो मेरा ही प्रतिनिधित्व है। पशुओं में सबसे जो ताकतवर है, भगवान ने कहा वो मैं हूँ, सिंह हूँ। और पंछियों में भी आप जानते हैं कि विष्णु भगवान की जो सवारी है वो है गरुड़। तो भगवान ने कहा है और पक्षियों में मैं गरुड़ हूँ। तो भगवान अपनी अनेक अनेक जो विस्तार हैं, अपनी विभूतियाँ हैं, उनका वर्णन जो है इस अध्याय में कर रहे हैं। आगे बढ़ते हुए हम चलेंगे 31वें श्लोक में। भगवान कह रहे हैं इसमें कि समस्त पवित्र करने वालों में मैं वायु हूँ। अब देखो ना, वायु से ज़्यादा क्या होगा। तो अब यहाँ पर ये एक पॉइंट आ जाता है कि अच्छा, आप तो बोल रहे थे कि वायु देवता की पूजा नहीं करनी। मैं पहले तो इस पॉइंट को क्लियर कर दूं कि मैंने ऐसा कभी नहीं कहा कि किसी देवी देवता की पूजा नहीं करनी, उनके मंदिर नहीं जाना, उनका प्रसाद नहीं खाना, उनका सम्मान नहीं करना। मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा है। अगर किसी ने ऐसा समझा वो उसकी गलती है। देखिए, हमें सबका सम्मान करना है, सब देवी देवताओं, सब इंसान, सब मनुष्य, सब जीव, सबसे प्रेम करना है, सबका सम्मान करना है, लेकिन भक्ति सिर्फ कृष्ण की करनी है। तो भगवान तो एक ही होंगे ना, अनेक भगवान तो नहीं हो सकते ना। भगवान कृष्ण भगवद गीता में अनेक बार बात करते हैं अनन्य भक्ति। तो भक्ति सिर्फ भगवान कृष्ण की करनी है, ये चीज़ हमें समझनी है। जो राम भक्त हैं उनको भक्ति सिर्फ श्री राम की करनी है। जो लक्ष्मी नारायण रूप में भक्ति करते हैं उनको भक्ति सिर्फ विष्णु रूप या नारायण रूप में भगवान की भक्ति करनी है। जो नरसिंह देव जी के भक्त हैं उनको सिर्फ नरसिंह देव जी की भक्ति, तो अनन्य भक्ति भगवान की करनी है। That is the point. So यहाँ पर भगवान कह रहे हैं कि दैत्यों में मैं प्रहलाद हूँ, दमन करने वालों में काल हूँ, पंछियों में सिंह हूँ, पक्षियों में गरुड़ हूँ। और अब इस दूसरे 31वें श्लोक में भगवान कह रहे हैं कि मैं पवित्र करने वालों में वायु हूँ, शस्त्रधारियों में मैं राम हूँ, मछलियों में मगर और नदियों में मैं गंगा हूँ। तो डेफिनेटली जब हम गंगा जाते हैं तो हम कृष्ण को महसूस कर सकते हैं, क्योंकि भगवान ने भगवद गीता में क्लियरली कहा कि मैं नदियों में गंगा हूँ। यानी नदियों में अगर भगवान का प्रतिनिधित्व कोई कर रहा है, जैसे हम पहले पढ़ चुके हैं कि जितने भी पर्वत हैं उनमें भगवान ने कहा था मैं हिमालय हूँ, इसी तरह से नदियों में भगवान कह रहे हैं कि मैं गंगा हूँ। अब हम चलेंगे 32वें श्लोक की तरफ।
32वें श्लोक में भगवान कह रहे हैं कि हे अर्जुन, मैं समस्त सृष्टियों का आदि, मध्य और अंत हूँ। एक्चुअली ये बात भगवान बहुत बार कह चुके हैं, एक बार फिर उन्होंने इस बात को रिपीट किया है कि जितनी भी सृष्टि है, कोई भी सृष्टि, एनी क्रिएशन, ये सृष्टि अगर आप सोचें किसकी हम बात करें तो ये धरती, ये पूरी दुनिया, जितने भी ये प्लैनेट्स, चांद, तारे, चंद्रमा, जो कुछ भी दिख रहा है, ये पूरी सृष्टि भगवान कह रहे हैं इसकी शुरुआत, मध्य और अंत सब कुछ मैं ही हूँ। समस्त विद्याओं में मैं अध्यात्म विद्या हूँ। नेचुरली विद्याओं में तो सबसे बड़ी अध्यात्म विद्या ही है। अब आप कितनी भी किताबें पढ़ लें, जो ज्ञान भगवद गीता में है वो कहीं नहीं। जो मीठापन श्रीमद् भागवतम की कथाओं में है, जो रस आपको रामचरितमानस पढ़ने में, तो इसीलिए भगवान ने कहा है कि समस्त विद्याओं में मैं अध्यात्म विद्या हूँ। और तर्कशास्त्री जो आपस में एक तरह से द्वंद्व, आपने सुना होगा, वो पहले तर्क वितर्क किया करते थे, तो भगवान कह रहे हैं उसमें जो निर्णायक सत्य है, जिसका नाम यहाँ पर वाद भी दिया गया है संस्कृत में, स्वाभाविक निर्णय, है ना, ऊपर आपको नजर आ रहा होगा वाद, स्वाभाविक निर्णय। तो भगवान कह रहे हैं जो तर्कशास्त्री हैं उनमें मैं निर्णायक सत्य हूँ। अब हम चलेंगे अगले श्लोक की तरफ, 33वां श्लोक। भगवान यहाँ कह रहे हैं कि मैं अक्षरों में अकार हूँ। यहाँ प्रभुपाद जी एक्सप्लेन कर रहे हैं, यानी भगवान कह रहे हैं कि जो सबसे पहला अक्षर होता है ए, नीचे उन्होंने एक्सप्लेन किया है कि ए जो शब्द है अकार, इसके बिना कोई भी स्वर उच्चारित नहीं हो सकता, इसलिए यह आदि स्वर है, मतलब सबसे पहला। तो भगवान कह रहे हैं अक्षरों में मैं आकार हूँ और समासों में मैं द्वंद्व समास हूँ। द्वंद्व का मतलब होता है जैसे राम कृष्ण या कोई भी द्वंद्व, सुख दुख, लाभ हानि, जय पराजय, ये द्वंद्व समास हूँ। मैं शाश्वत काल भी हूँ और सृष्टाओं में ब्रह्मा हूँ। ब्रह्मा जी ने सारी सृष्टि क्रिएट की है। भगवान ने यह भी कहा कि ब्रह्मा भी मैं ही हूँ। अब हम एक और महत्वपूर्ण श्लोक की तरफ जा रहे हैं, 34वां श्लोक। यहाँ भगवान कह रहे हैं कि मैं सर्वभाक्षी मृत्यु हूँ। देखिए, एक तरफ कहते हैं कि सब चीज़ें मैं क्रिएट करता हूँ, जन्म देता हूँ। यहाँ भगवान कह रहे हैं कि मैं सर्वभक्षी, यानी जब जो सब कुछ खत्म कर दे वो मृत्यु भी मैं ही हूँ, और मैं ही आगे होने वालों को उत्पन्न करता हूँ। यानी ये जो साइकिल चला रखी है ना, ये भगवान ने ही चला रखी है। कहते हैं ना 84 लाख योनियाँ, तो मृत्यु भी भगवान ही है और उत्पन्न करने वाले भी भगवान हैं। और ये श्लोक और भी बहुत महत्वपूर्ण है, 10वें अध्याय का 34वां श्लोक। यहाँ भगवान बता रहे हैं कि उन्होंने स्त्रियों को बहुत सारे गुण प्रदान किए हैं। वो गुण कौन कौन से हैं, वो भी भगवान ने दिए हैं और भगवान का ही विस्तार है। भगवान कह रहे हैं स्त्रियों में मैं कीर्ति हूँ। देखिए, बहुत सारी स्त्रियां अपने गुणों के कारण बहुत यश प्राप्त करती हैं, इसलिए उनको बोलते हैं यशस्विनी, यानी वो बहुत यशवान होती हैं। ऐसी बहुत भक्त रही हैं, जैसे मीराबाई रही हैं, ऐसे बहुत भक्त रही हैं, बहुत बड़ी बड़ी रानियां रही हैं, रानी पद्मावती, लक्ष्मीबाई जी। ऐसे तो ये स्त्रियों को भगवान गुण देते हैं कि वो अपने गुणों के कारण यशस्विनी बनती हैं, यानी यशवान बनती हैं। इसी को कहते हैं कीर्ति। फिर उसके बाद दूसरा भगवान ने कहा श्री, यानी उनका ऐश्वर्य, उनकी सुंदरता। अगर आप देखेंगे तो वैसे मैं एक आदमी हूँ, हो सकता है मेरी स्टेटमेंट आप दूसरी तरह से लें, लेकिन मेरे को लगता है कि भगवान ने इस क्रिएशन में सबसे सुंदर औरत को ही बनाया, तो स्त्रियों को ये गुण भगवान ने ही दिया है। तो स्त्रियों में कीर्ति, श्री, श्री माने सुंदरता। फिर वाक, वाक का मतलब होता है वाणी। आमतौर पर आप देखेंगे कि जो स्त्रियां होती हैं उनकी वाणी बड़ी मधुर होती है, बड़ी मधुर वाणी से वो बोलती हैं और इसीलिए वो तुरंत सबका मन भी मोह लेती हैं। तो ये गुण उनको भगवान ने ही दिया है। तो ये हुआ तीसरा गुण, कीर्ति, श्री, वाक। स्मृति, याद भी उनको ज़्यादा रहता है। पहले तो सभी में ये गुण रहता था, बट भगवान ने स्मृति का जो गुण है वो स्त्रियों को ही ज़्यादा दिया है कि वो जब जैसे कोई ग्रंथ पढ़ेंगी, कुछ चीज़ करेंगी, तो उनको वो याद रख पाती हैं। स्मरण शक्ति उनकी पुरुषों से ज़्यादा दी है भगवान ने। फिर है मेघा। मेघा का अर्थ है किसी भी चीज़ का जैसे प्रैक्टिकल वर्जन है ना, उनको बुद्धि भी भगवान ने ज़्यादा दी है। वैसे ये सुनकर पुरुष लोग तो बहुत नाराज़ हो सकते हैं, उनको लगेगा अरे ये क्या किया, भगवान ने सब कुछ उन्हीं को दे दिया। बट shrimadbhagwatgita में ऐसा लिखा है कि भगवान ने स्त्रियों को बुद्धि भी प्रदान की है। इसके अलावा दिया है उनको धृति। धृति का मतलब है दृढ़ता। वैसे खैर मैं ये महसूस करता हूँ कि पुरुषों में भी दृढ़ता है, बट भगवान ने ये गुण, वैसे तो अपने भक्तों में ये सारे ही गुण दिए हैं, फिर चाहे भक्त पुरुष रूप में हो चाहे स्त्री रूप में हो, लेकिन भगवान ने स्त्रियों के अंदर दृढ़ता, ताकत ज़्यादा दी है। ताकत का मतलब ये नहीं कि वो 100 किलो वजन उठाना, लेकिन उनमें एक दृढ़ता ज़्यादा होती है। आप देखिए उसी दृढ़ता के कारण वो पूरा घर अकेले संभाल के जो है आगे चला देती हैं। सारा परिवार कई बार सिर्फ एक स्त्री पर डिपेंड करता है, तो उनमें बहुत दृढ़ता होती है। और इसके अलावा आखिरी जो उनमें गुण दिया गया है वो है क्षमा, धैर्य। स्त्रियां बहुत धैर्यवान हैं और माफ़ भी कर देती हैं, जबकि पुरुष आमतौर पर क्रोधित हो जाते हैं और जंग करने में, बदला लेने के बारे में सोचते हैं, लेकिन स्त्रियां धैर्यवान होती हैं, क्षमावान होती हैं, वो माफ़ भी कर देती हैं और यही रीज़न है कि वो शांत जीवन व्यतीत कर पाती हैं। ये श्लोक बहुत महत्वपूर्ण है और ये बताता है कि भगवान ने स्त्रियों को कौन कौन से गुण प्रदान किए हैं। हरे कृष्णा।